हेलो दोस्तों, welcome in a new video. और आज की इस वीडियो में बात होगी ब्लैक फंगस के बारे में, जो इंडिया में काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है और जो एम्स के डॉक्टर्स की गाइडलाइंस आई हैं इसके बारे में, कौन से पेशेंट हाई रिस्क पे हैं, किन मरीज़ों को ज़्यादा ख़तरा है कि उनको ब्लैक फंगस हो सकता है और इसकी रोकथाम कैसे करें, आपको कैसे बचें और आप कैसे पहचानेंगे कि आपको ब्लैक फंगस होना शुरू हुआ है या नहीं, ये सब इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले बात होगी उन मरीज़ों की जो कि हाई रिस्क पे हैं और जिनको ब्लैक फंगस होने का ख़तरा सबसे ज़्यादा है। वो पेशेंट जो कि डायबिटिक हैं और कीटोएसिडोसिस है उनको, और जो कि स्टेरॉयड ले रहे हैं या फिर उन्होंने टोसिलिज़ुमाब जो एक मेडिसिन इंट्रोड्यूस हुआ था अभी कोरोना वायरस के लिए, वो उन्होंने लिया है, वो पेशेंट सबसे ज़्यादा हाई रिस्क पे हैं। दूसरे वो मरीज़ जो कि इम्यून सप्रेसेंट्स ले रहे हैं, मतलब वो मेडिसिन ले रहे हैं जो इम्यून को सप्रेस करती है, जैसे कि एंटी कैंसर ट्रीटमेंट ले रहे हैं या कोई और स्टेरॉयड वगैरह ले रहे हैं, या फिर उनको अनकंट्रोल्ड क्रॉनिक डायबिटीज़ है। तीसरे वो मरीज़ भी हाई रिस्क पे हैं जो कि ऑक्सीजन सपोर्ट पे हैं और वो वेंटिलेटर पे हैं। तो ब्लैक फंगस के early symptoms क्या हैं और आप कैसे पता करेंगे कि आपको ब्लैक फंगस है या नहीं। सबसे पहले मरीज़ के आँखों के और नोज़ के अलोंग रेडनेस आ जाएगी या फिर स्वेलिंग आ जाएगी और आपको नाक से मतलब जो है ब्लीडिंग हो सकती है या फिर ब्लैक कलर का पस डिस्चार्ज हो सकता है। आपका विज़न थोड़ा ब्लर हो सकता है, आपको फेस पे थोड़ी टाइटनेस महसूस हो सकती है और आपको आंखों को और मुंह को खोलने और बंद करने में थोड़ी बहुत दिक्कत आ सकती है। तो अगर आपको भी ये सब सिम्टम्स आ रहे हैं तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको सबसे पहले आपके डॉक्टर से कंसल्ट करना है। अगर आप डायबिटिक हैं तो आपको आपकी शुगर मॉनिटर करनी है। अगर कोई और मेडिसिन आप ले रहे हैं तो आपको उसको मॉनिटर करना है। आपके डॉक्टर से कंसल्ट करे बिना कोई भी स्टेरॉयड या कोई भी मेडिसिन आपको नहीं लेनी है। और ये सब गाइडलाइंस एम्स के बताए हुए सीनियर डॉक्टर्स की हैं और कोई भी चीज़ फॉलो करने से पहले आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए। और आज की वीडियो में बस इतना ही है। I hope आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी और अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए।